Welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Bakra Eid SpecialTawa Boti की रेसिपी। इसको मैंने इतनी आसान तरीके से बना के बताई हो तो आप भी इसको आप अपने किचन में इसको ज़रूर बनाना। अगर आपके पास कम समय है तो ये रेसिपी आपके लिए परफेक्ट है। इसको बनने में टाइम भी नहीं लगता और टेस्ट तो आप क्या ही पूछो, बिल्कुल दो गुना हो जाता है अगर आप मेरी तरह बनाओगे तो। बहुत सिंपल है। स्टार्ट करते हैं हम वीडियो को। पहले से हम ऐसे कुकर को लेंगे। आप देख सकते हो मैंने मटन के कितने छोटे छोटे पीसेस किए हुए हैं। बस आपको भी इसी पीसेस में कट कर लेना है। साथ में रफली चॉप हमें प्याज को लेना है, हरी मिर्च लेना है और साथ में टमाटर लेना है।
और मैंने गार्निश के लिए क्या किया था, ऐसे हरी मिर्च को और कटे हुए धनिया को।
आप देख सकते हो मटन हमें बिल्कुल ऐसे छोटे पीसेस में ही कट करना है। काट के रख दिया है, इसको हम लास्ट में डालेंगे, अभी इसमें नहीं डालना है। अब कुकर में अच्छे से कुकर को गर्म करेंगे और इसमें हम दो चम्मच जितना तेल डालेंगे। तेल आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से डाल सकते हो। अभी हमें थोड़ा ही डालना है क्योंकि जब हम तवे पे पकाएंगे ना उसमें भी थोड़ा सा तेल का यूज़ होगा, इसलिए मैंने दो चम्मच जितना डाला है। अब पहले हम मटन है उसको ऐसे डाल देंगे। मटन को हम पहले इसलिए डालेंगे, जो मटन की महक आती है ना जब उबलता है तो बहुत अच्छी सी स्मेल नहीं आती, तो सारी इसकी स्मेल इन्हेंस हो जाएगी। इसलिए पहले मटन को हम इसको ऐसे स्टर कर लेंगे तेल में। अब क्या करेंगे, इसको हम एक से दो मिनट ऐसे ही रहने देंगे और उसके बाद ही इसमें जो हमने प्याज को कट करके रखा था ना रफली चॉप, साथ में जो हरी मिर्च है और साथ में जो टमाटर हमने जो रफली चॉप करके रखे थे ना वो इसमें डाल देना है। बोटी की क्वांटिटी आप देख सकते हैं एकदम छोटी रखी है। अभी मैं कम क्वांटिटी में बना रही हूँ तो इसलिए मैंने एक प्याज का यूज़ किया। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहो तो दो से तीन प्याज का यूज़ कर सकते हो। साथ में टमाटर की भी क्वांटिटी बढ़ा देना। तो बस अब इसमें हम हल्दी पाउडर डाल देंगे एक चम्मच जितना, एक चम्मच जितना अपने टेस्ट के हिसाब से नमक को डाल देना है और साथ में हम थोड़ा सा धनिया जीरा पाउडर डालेंगे। क्योंकि हमने हरी मिर्च भी डाली थी ना साबुत, तो इसलिए मैंने एक चम्मच भरकर कश्मीरी लाल मिर्च जो थोड़ी सी तीखी वाली आती है वो मिर्च भी डाल दी है, जिससे कलर भी अच्छा आ जाएगा और हमें कलर डालने की ज़रूरत भी नहीं रहेगी। तो बस एक से दो मिनट सारे मसालों को ऐसे स्टर कर लेंगे और इसके बाद एक चम्मच भर कर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है। एक चम्मच जितना ही डालना है। अगर आपकी क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप ज़्यादा डाल सकते हो। मैंने एक चम्मच जितना अपने अंदाजे से इसमें डाल दिया है। तो बस इसको हम अच्छे से स्टर कर लेंगे और थोड़े सा पानी डालने की ज़रूरत हमें बिल्कुल नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो टमाटर का पानी है उसमें ही मटन गल जाएगा। लेकिन आपको लगता है फ्रीज़ का है आपका मटन और गलने में थोड़ा टाइम लगाएगा तो इसमें थोड़ा सा पानी ज़रूर डालना।
तो अब इसमें हम खूब सारा पुदीना डालेंगे। अगर आप मटन बना रहे हो और पुदीना ना डालो तो ऐसा कैसे चल सकता है, इसलिए मटन डालना। और इसमें बस थोड़ा सा आधा गिलास जितना ही पानी डाला है मैंने, क्योंकि मेरा मटन भी फ्रिज में रखा हुआ था, इसलिए आधा गिलास पानी डालकर इसको मैंने पंद्रह मिनट तक उबाल लिया था। पंद्रह मिनट बाद हम चेक कर लेंगे पका है नहीं। अगर थोड़ा सा भी मतलब थोड़ा सा हार्ड है तो चल जाएगा, क्योंकि जब इसको हम तवे पे पकाएंगे तो कंटिन्यूसली पकता रहेगा, तो मटन अच्छे से पक जाएगा। तो बस जो आप देख सकते हो पानी बिल्कुल नहीं है, थिक ग्रेवी जैसी रेडी हो चुकी है। हम क्या करेंगे, ये जो मटन के पीसेस है ना गल चुके हैं, इसको में हम एक प्लेट में निकाल लेना है। टमाटर को इसमें ही रहना देना है। बस जो हमारे पीसेस रखे हुए ना मटन के, उसको ऐसे प्लेट में हम निकाल लेंगे, क्योंकि मैं आपको अब बताऊंगी कि वो पीसेस का हम क्या करेंगे। तवे को मैंने गरम करने रख दिया है और मटन के पीसेस को मैंने प्लेट में निकाल लिया है। तवे में हम क्या करेंगे, दो चम्मच भरकर घी डालेंगे। अगर आपके पास घी अवेलेबल नहीं हो तो तेल भी डाल सकते हो, साथ में बटर भी डाल सकते हो, लेकिन जो मटन में घी का टेस्ट आता है ना, बहुत अच्छा आता है। तो आप भी घी का यूज़ ज़रूर से ज़रूर करना। घी हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, जो मटन को रखे हुए थे ना एक प्लेट में निकाल कर, तो इसको इसमें डाल देना है और सारे मसाले और मटन और जो हमारे घी है सारा ऑब्जर्व हो जाए वहाँ तक इसको स्टर करते रहना है। जो घी का फ्लेवर है मटन में अच्छे से ऑब्जर्व हो जाएगा, इसलिए फुल आंच पर हम इसको दो से तीन मिनट अच्छे से स्टर करते जाएंगे। और लोहे का तवा है तो उसका जो टेस्ट आता है वो भी बहुत यम्मी आएगा। तो बस मैंने दो से तीन मिनट ऐसे ही फुल आंच पे स्टर करती रही। और जो ग्रेवी थी ना ऐसे विस्क कर ली थी हाथ से ही, मतलब मैंने इसको ऐसे स्टर कर लिया था। तो अब ग्रेवी को इसमें हमें डाल देना है। सारी ग्रेवी डालेंगे, पानी हम बिल्कुल यूज़ नहीं करना है। अगर आपको थोड़ा सा पतला रखना है तो आप इसमें पानी डाल सकते हो, वरना ऐसे ही मज़ा आती है खाने में। तवे में मैंने अच्छे से सब ग्रेवी डाल दी है मटन के साथ, तो इसको हम अच्छे से पकने देंगे आठ से दस मिनट तक। धीमी आंच पे हम पकने देंगे, जिससे जो हमने घी डाला था ना वो भी अच्छे से पक जाए, ग्रेवी में ऑब्जर्व हो जाए और साइड से तेल भी निकल आएगा। तो वहाँ तक हमें इसको पकने देना है। अब लास्ट में हमें क्या करेंगे, किचन किंग मसाला आता है ना वो डाल देंगे। ये टेस्ट इसमें इतना अच्छा आता है कि आप भी इसे ज़रूर डालना, सारा टेस्ट इसी से ही आ जाता है। आप इसको पनीर में भी डाल सकते हो, चिकन में भी डाल सकते हो, चाहे ये मटन में भी डाल सकते हो। बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो आप भी इसे ज़रूर यूज़ करना। अगर आपको इसको चिकन में भी बनाना हो तो बना सकते हो, सेम प्रोसेस वही रहेगी। तो बस इसको आप साइड पे देख सकते हो, तेल भी निकल आ चुका है, ग्रेवी भी हमारी थिक हो चुकी है।
तो हमारी Tawa boti recipe तो रेडी हो चुकी है। मटन अगर आपको चिकन में बनाना हो तो चिकन में भी बना सकते हो। तो बस अब इसमें लास्ट में हम खूब सारा धनिया और साथ में हरी मिर्च को कट करी हुई डाल देंगे। आपको मैंने पहले बताई थी ना, मैंने पहले से ही कट करके रखा था। तो बस इसमें इसको डाल देना है। खूब सारा धनिया डालेंगे और इसको हम सर्व करेंगे गर्मा गर्म गेहूं की रोटी साथ या तंदूरी रोटी के साथ। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना और हाँ, अपने किचन में इसको ज़रूर ट्राई करना। लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करते जाना।